बीमा कंपनियों से बीमा पॉलिसी लेना जितना आसान होता है, उतना ही मुश्किल होता है उनसे क्लेम करना। कई पॉलिसी होल्डर्स की ये शिकायत रहती है कि बीमा कंपनी क्लेम का पैसा देने में आनाकानी कर रही है, मगर यहाँ पर जितनी गलती कंपनियों की है, करीब करीब उतनी ही गलती हमारी भी होती है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पॉलिसी लेते वक्त ज़्यादातर लोग ढेरों गलतियां करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें क्लेम मिलने में ये दिक्कतें आती हैं। मसलन पॉलिसी के नियम और शर्तों को हल्के में लेना, उनकी डिटेल्स अच्छे से नहीं पढ़ना, इस तरह की तमाम गलतियां अक्सर लोग करते हैं। इसलिए आइए आज जानते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस लेते समय किन पांच बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। सबसे पहले ध्यान देने वाली बात यह है कि आप अपने शहर के हिसाब से पॉलिसी का चुनाव करें। कई इंश्योरेंस कंपनियां इलाके के हिसाब से पॉलिसी का दाम तय करती हैं। मेट्रो सिटीज़ यानी बड़े शहरों में पॉलिसी का प्रीमियम ज़्यादा होता है, जबकि गोरखपुर, कानपुर और बरेली जैसे शहरों में मेडिकल का खर्चा बड़े शहरों के मुकाबले सस्ता होता है, इसलिए यहाँ का प्रीमियम भी सस्ता होता है। अगर आप टीयर टू या टीयर थ्री में रहते हैं तो बीमा कंपनी से अपनी ज़रूरत के हिसाब से सिटी स्पेसिफिक इंश्योरेंस पॉलिसी की मांग कर सकते हैं। इससे आपका प्रीमियम काफ़ी सस्ता हो जाएगा। हमें दूसरी बात जो ध्यान में रखनी है वो ये है कि पॉलिसी डॉक्यूमेंट को बेहद गहराई से पढ़ें। पॉलिसी के नियमों में ये साफ-साफ लिखा होता है कि किस स्थिति में बीमा का पैसा मिलेगा और कब नहीं मिलेगा। वैसे तो पॉलिसी देते वक्त बीमा कंपनी ये सभी चीज़ें बता देती है, मगर ये ग्राहकों की जिम्मेदारी होती है कि पॉलिसी में लिखी सभी चीज़ें एक बार खुद से पढ़ लें। अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो बीमा कंपनी से उसे अच्छे से समझ सकते हैं। हर बीमा पॉलिसी पंद्रह दिनों के फ्री लुक पीरियड में आती है। पॉलिसी को पढ़ते हुए अगर पॉलिसी होल्डर को कोई चीज़ नहीं जमती है तो वो आराम से फ्री लुक पीरियड में पॉलिसी कैंसिल कर सकता है। बीमा कंपनी पैसा भी वापस करेगी। तीसरे ध्यान रखने वाली बात यह है कि हेल्थ इंश्योरेंस के नाम पर ज़्यादातर लोग जितनी रकम का बीमा कराते हैं वो उनकी ज़रूरत से काफ़ी कम होती है। इससे भी बड़ी बात यह है कि उन्हें इसका अंदाज़ा भी नहीं होता है। जब कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है तब क्लेम के समय मालूम पड़ता है कि बीमा के पैसे तो काफ़ी कम है। अगर अंदाज़ा लगाने में बहुत दिक्कत आ रही है तो आप इसके लिए ये फॉर्मूला अपना सकते हैं। जानकार बताते हैं कि सैलरी का पचास फीसदी निकाल लें, उसमें पिछले तीन सालों में आपके हॉस्पिटल से संबंधित जितने भी खर्च आए हैं वो सब जोड़ लें। इस तरह जो भी आपके पास टोटल रकम आएगी आप उतने का हेल्थ कवरेज अपने लिए ले सकते हैं। इसके अलावा फैमिली में कितने सदस्य हैं, उनकी सेहत कैसी है, उन्हें कोई बीमारी तो नहीं है, इन चीज़ों को देखते हुए पॉलिसी का चुनाव कर सकते हैं। वहीं कई इंश्योरेंस पॉलिसी ऐसी होती हैं जिनमें क्लेम का एक तय फीसदी हिस्सा पॉलिसी होल्डर को देना होता है और बाकी का खर्चा बीमा कंपनी उठाती है। टोटल क्लेम का कितना हिस्सा आप भरेंगे ये बीमा कंपनी और आपकी स्थिति पर निर्भर करता है। ज़्यादातर पॉलिसी में 10 से 20 फीसदी खर्चा पॉलिसी होल्डर उठाता है। ये प्रावधान अक्सर उन लोगों की पॉलिसी में जोड़ा जाता है जिन्हें कोई खास तरह की बीमारी हो या नॉन नेटवर्क हॉस्पिटल में या मेट्रो शहरों में इलाज करा रहे हों, या फिर अगर वो सीनियर सिटीजन के लिए इलाज करा रहे हों।
इसे को पेमेंट पॉलिसी भी कहते हैं। को पेमेंट वाली पॉलिसी का प्रीमियम दूसरे तरह के हेल्थ प्लान से सस्ता होता है। चौथी सबसे ज़रूरी ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपकी बीमा पॉलिसी में हॉस्पिटल में भर्ती होने पर कौन-कौन सा खर्च कवर होगा, ये ज़रूर देख लें। जैसे कि डॉक्टर की फीस कवर होगी या नहीं, diagnostic test, ICU charge, surgery का खर्चा, हॉस्पिटल रूम में भर्ती का किराया, ये सारे खर्चे उस कवर में शामिल हैं या नहीं। कई बार ऐसा होता है कि हॉस्पिटल में भर्ती होने से पहले भी बहुत खर्चा हो जाता है। एक अच्छी पॉलिसी में हॉस्पिटलाइजेशन के साथ-साथ 15 से 60 दिनों से पहले का खर्च भी कवर होता है। इसमें डॉक्टर विजिट, डायग्नोस्टिक टेस्ट और अन्य खर्चे शामिल होते हैं। इसी तरह हॉस्पिटल से छूटने के बाद भी मरीजों के लिए कई छोटे-मोटे खर्चे होते रहते हैं। कई बीमा कंपनियां हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के बाद 30 से 90 दिनों तक जो भी खर्चा आ रहा है उसे भी वापस करती हैं। इसके अलावा कई health insurance policy free health checkup की सुविधा भी देती हैं, ताकि कोई दिक्कत दिख रही हो तो उसे शुरुआती स्टेज में ही ठीक किया जा सके। इसमें कस्टमर और बीमा कंपनी दोनों का फायदा होता है। इसलिए पॉलिसी लेते वक्त देख लेना चाहिए कि हर साल कितने रुपए तक का फ्री चेकअप करा सकते हैं। पांचवी सबसे ज़रूरी चीज़ जो आप याद रख सकते हैं वो है सब लिमिट से जुड़ी हुई नियम और शर्तें। हेल्थ इंश्योरेंस में सब लिमिट सबसे अहम होते हैं। दरअसल बीमा कवर का पैसा अलग-अलग स्थितियों जैसे कि कोई खास बीमारी या कोई खास खर्च के नाम पर बांटा जाता है। जिस स्थिति पर अधिकतम जितने रुपए की सब लिमिट तय है, कंपनी उससे ज्यादा पैसा वापस नहीं करती है। जानकारी नहीं होने की वजह से लोग लिमिट से ज्यादा खर्च कर देते हैं, बाद में क्लेम के समय पछतावा होता है। Company hospital room rent, ambulance charge, doctor consultation fees या किसी खास मेडिकल ट्रीटमेंट जैसे कि नी ट्रांसप्लांट या किडनी ट्रांसप्लांट, इन सभी अलग-अलग सिचुएशन के हिसाब से अलग-अलग सब लिमिट तय करती है। सब लिमिट के साथ आने वाले प्लान अक्सर बाकी तरह के प्लान के मुकाबले सस्ते होते हैं। इसलिए अगर आप सिर्फ सस्ता प्रीमियम देखकर कोई हेल्थ प्लान ले रहे हैं तो सब लिमिट के बारे में ज़रूर पता कर लें। इसके अलावा पॉलिसी लेते समय अपनी बीमारी छुपाने की गलती कतई ना करें। कई लोग हेल्थ बीमा लेते समय बीमारी या अपना पुराना मेडिकल रिकॉर्ड छिपा लेते हैं। उन्हें डर होता है कि सारी चीज़ें बताने से पॉलिसी नहीं मिलेगी या फिर उन्हें ज़्यादा प्रीमियम देना पड़ेगा। बीमारी छिपाकर आपको हेल्थ प्लान तो मिल जाएगा, बाद में जब बीमा क्लेम करने जाएंगे तो पैसा देने से पहले कंपनी डिटेल में जांच पड़ताल करती है। अगर उसे इस जांच पड़ताल में पता चलता है कि आपको पहले से कोई बीमारी थी और आपने उसकी जानकारी कंपनी को नहीं दी है, तो कंपनी आपका क्लेम पूरी तरीके से रद्द कर सकती है। उम्मीद करते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस से जुड़ी यह जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी, आपको इससे काफ़ी मदद मिलेगी। आपके लिए ये जानकारी जुटाई थी हमारे साथी प्रदीप यादव ने। personal finance से जुड़ा कोई भी ऐसा टॉपिक हो जिसके बारे में आप हमसे सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर सुझाएं। तब तक अपना ख्याल रखें। शुक्रिया।